वेलकम फ्रेंड नमस्कार में डॉक्टर प्रदी कुमार आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं भाईयों काफी महिला हैं और पुरुस भूख को बढ़ाने के लिए बोडी को बनाने के लिए और सरीर की लंबाई को बढ़ाने के लिए बिना डॉक्टर की सल के लंबे समय तक इस्टेरोड दवाईयों का प्रियोग करते रहते हैं जिसकी वैसे उनके सरीर में काफी बहंकर से बहंकर नुक्सान हो जाते हैं तो भाईयों आज मैं आपको बताऊंगा के लंबे समय तक इस्टेरोड दवाईयों का प्रियोग करते रहने से हमारे सरीर मे क्या नफसान होते हैं तो इस विशे में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के मातम से दूँगा तो भाईयो इस वीडियो को आगे जरूर शेयर करें चहरे पर कील मुहां से निकलाते हैं एशाप करते समय दरद होता है पुर्सों का इस्तन बढ़ जाता है रेड बलड सेल की संख्या में अधिक ब्रद्धी हो जाती है बलड में अच्छा HDL कोलिस्टॉल का इस्तर कम हो जाता है और खराब LDL कोलिस्टॉल का इस्तर बढ़ जाता है सिर के बाल जढ़ने लग जाते हैं सुक्रानगों की संख्या में कमी आ जाती है, बाजपन की समस्या हो जाती है, काम इच्छा में परिवर्तन आ जाता है, हार्ड फेल हो जाता है, हार्ड अटेक आने का खत्रा बना रहता है, लीवर्ग संबंदी बिमारियां हो जाती है, हड्डियां कमजोर हो जाती है, पुर्सों में अंडगोस सुकर जाता है, चिंता और तनाप की समस्या हो जाती है, ब्लेट प्रेसर बढ़ने लग जाता है, सुगर का लेविल बढ़ने लग जाता है, और भाईयों सरीर में पानी खटा होने लग जाता है तो भाईयों लंबे समय तक बिना डॉक्टर की सला के इस्टिरोट दवाईयों का प्रियोग करने से ये सबी नुक्सान होते हैं तो भाईयों अगर आप इस्टिरोट दवाईयों का प्रियोग कर रहे हैं तो आप इसका ब्रयोग ना करें अन्य था आप काफी परियसानियों में फसे जाएंगे भाई योगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट करें मैं आपके हर कमेंट का जबाब जरूर दूँगा नमस्कार भाई